चलिए, वेरीकराफ लाम नेक्स्ट प्रेशन है हमारा सिगनम टी फाइंड दे फोरियर ट्रांसफर्म आफ सिगनम टी तो जो सिगनम फांक्षन है वो कुछ इस तरीके से दिखाए देता है जीरो से लेके इंफिनिटी तक इसका magnitude 1 होता है और जीरो से लेके इंफिनिटी तक इसका magnitude माइनस 1 होता है इस तरीके से आप सिगनम फांक्षन को रिपिजन करते हैं और बेटर है 1 की जगे आप लिखते हैं U of T और माइनस 1 की जगे लिखते हैं माइनस U of T तो सिगनम फांक्षन इस तरीके से आप रिपिजन कर सकते हैं सिगनम T इस नाथिंग बाट U of T माइनस U of माइनस T ये नेगटिब एक्सिस पर आ रहा है तो माइनस U of माइनस T सिगनम फांक्षन का फोरियर ट्रांस्वर्म निकालने से पहले हम कुछ रिवाइस कर लेते हैं पहले हमने एक फांक्षन का फोरियर ट्रांस्वर्म निकालना था इस फांक्षन का इस फांक्षन को आपने बोला था इटिद पावर माइनस B T इन्टू U of T अगर मैं इस फांक्षन को ट्रॉव करता हूं तो इस फांक्षन को भी हमको पता है इस फांक्षन को आपने ब्रिजन कर रहा था E to the power B T इंटू U of माइनस T अगर मैं इस फांक्षन का इंप्लिट्यूड इंवर्ड कर देता हूं मैं इस फांक्षन को अगर ब्रिजन करता हूं तो मैं इसको कुरूँगा माइनस बाहर जो मानस साण लगती है मिव एंपरिटीडीर इन वी च्राइब सबूटे करता है तो माइनस पावर बीडी इंस यू औफ माइनस-द अब अब हम इस function को अगर साथ में लिखें तो हमेरी बात में present है e to the power minus bt into u of t minus e to the power bt into u of minus t b जो है वो slope को दिखाता है, b is the slope of the function. किस rate से आपका graph decrease हो रहा है या increase हो रहा है, that is the value of b. b is the slope of the curve. इस function का Fourier transform हमको पता है, e की power minus bt का Fourier transform. e की power minus bt का जो Fourier transform होता है, वो होता है आपका 1 upon b plus j omega. चलिए, मैं आप इस function को represent कर देता हूँ. e की power minus bt into u of t minus e की power bt into u of minus t. इस function का अगर मुझे Fourier transform निकालना है, तो e की power minus bt into ut का Fourier transform, 1 upon b plus j omega, negative sign as it is minus sign. और e की power bt into u of minus t का Fourier transform, 1 upon b minus j omega. हुमको पता है, b is called as slope of the function. अगर मैं slope 0 कर दो, मैंना, b की value को अगर मैं 0 कर दो, तो e to the power 0, 1, that is u of t, minus e to the power 0, again 1, u of minus t. जैसा आपने time axis पर गढ़ा है, वैसा का वैसा आपको frequency axis पर भी करना पड़ेगा, क्योंकि Fourier transform, linearity property को follow करता है, तो b को 0 कर दिया, तो j omega, इस b को 0 कर दिया, तो minus minus positive value में convert हो जाएगा, plus 1 upon j omega. तो हमको Fourier transform मिल गया है, u of t minus u of minus t is referred as signum t, और इस function का Fourier transform मिल गया, 2 upon j omega, Fourier transform of signum t. Thank you.